Hello dear student, welcome back to my channel, it's me Poonam Aswal. तो आज हम क्वेश्चन answer करेंगे Class 7 की इंग्लिश की बुक और चैप्टर का नाम है the ashes that made trees bloom. Okay, तो चलिए स्टूडेंट इसके हम फर्स्ट answer देखते हैं। तो फर्स्ट answer है why did the neighbours kill the dog? पड़ोसियों ने डॉग को क्यों मार दिया था, आपको ये बताना है। answer है the neighbour expected that the dog would help them to find treasure but the dog found a dead kitten so in a anger. तो क्या था कि जो पड़ोसी का जो डॉग था उसने अपने मालिक को क्या दिखाया था, उसने अपने मालिक को खजाना ढूंढ कर बताया था। तो भाई जो उनका नेबर था, अब उन्होंने भी ये सोचा कि काश ये डॉग हमें भी क्या दे दे, खजाना ढूंढ ढूंढ के दे दे। तो उन्होंने क्या किया, वो उस डॉग को अपने ज़मीन पे ले गए, अपने फील्ड पे ले गए और डॉग से ये उम्मीद करने लगे कि डॉग उनको क्या देगा, खजाना ढूंढ के देगा। बट डॉग ने क्या किया, डॉग ने क्या किया, डॉग ने तो एक मरी हुई बिल्ली का बच्चा ढूंढ लिया, यानी किटन ढूंढ लिया, डेड किटन। इससे पड़ोसी बहुत ज़्यादा फ्रस्ट्रेट हो गया, उसको बहुत ज़्यादा गुस्सा आने लग गया और वो डॉग को मारने लगे। और वो इतना मारा उन्होंने उस डॉग को कि वो डॉग क्या हो गया, मर गया। तो इस तरीके से पड़ोसी ने डॉग को क्या कर दिया, मार दिया। ठीक है, ये है फर्स्ट answer. नेक्स्ट बढ़ते हैं हम क्वेश्चन टू में। तो क्वेश्चन टू है the old farmer and his wife love the dog. तो जो वो बूढ़ा किसान था और जो उसकी वाइफ थी, वो दोनों के दोनों डॉग को कैसा प्यार करते थे। तो भाई तीन ऑप्शन दे रखे, आपको answer साफ दिख रहा होगा कि answer बी है, यानी वो बिल्कुल उसको कैसे प्यार करते थे, बिल्कुल अपने बेबी के तरह, यानी एक बच्चे की तरह वो उस डॉग को प्यार करते थे, as if it was her own baby, यानी ऑप्शन बी। ठीक है, नेक्स्ट है एमसीक्यू ये क्वेश्चन थर्ड, ये है when the old couple became rich they, जब वो जो वो बूढ़े ओल्ड कपल थे वो रिच हो जाते तो, तो क्या होता है। ऑप्शन ए बी सी तीन ऑप्शन है। ऑप्शन ए है give the dog better food, option B है invited their greedy neighbours to a feast, option C है live comfortably and were a generous towards the poor neighbour. तो जो वो ओल्ड कपल थे, जो वो रिच बन गए थे, तो वो क्या हो गए थे, तो वो कंफर्टेबली ही रहते थे और गरीबों की मदद करते थे। ठीक है, हालांकि वो क्या कर सकते थे, भाई हम तो अमीर बन गए, अब हम किसी गरीब इंसान को नहीं देखेंगे। नहीं, वो ऐसा नहीं कर रहे थे। उन्होंने क्या किया, गरीब लोगों की, जो गरीब कौन से, जो उनके पड़ोसी थे, उनकी क्या कर रहे थे, वो मदद कर रहे थे। तो ये था ऑप्शन सी। ठीक है, बढ़ते हम नेक्स्ट में, ये भी क्या है, एमसीक्यू ही है। इसका क्वेश्चन है the greedy couple borrow the mill and the mortar to make. जो लालची कपल थे उन्होंने मिल और मोटार को क्यों उधार लिया था, आपको ये बताना है। क्यों लिया था? अ पाइल ऑफ गोल्ड, कि हम भी पाइल ऑफ गोल्ड बना सके। ठीक है, तो आंसर क्या हो गया? Option C. Okay, next question में बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है the old farmer is a kind person, what evidence of his kindness do you find in the first two paragraph. तो जो वो बूढ़ा फार्मर था, जो वो बूढ़ा किसान था, वो बहुत ज़्यादा दयालु था। तो ये हमें किस, हमें ना उन दो पैराग्राफ, कौन से दो पैराग्राफ, जो फर्स्ट टू पैराग्राफ होंगे, यानी पहले के जो दो पैराग्राफ होंगे चैप्टर के, उसमें से ये बताना है कि जो बूढ़ा फार्मर था वो बहुत दयालु था। उसका एविडेंस देना है कहाँ से, फर्स्ट टू पैराग्राफ से। ठीक है, तो क्या है भाई इसका आंसर? आंसर है the old farmer is a kind person, we find following evidence of his kindness. तो जो ओल्ड फार्मर था, जो वो बूढ़ा किसान था, वो बहुत दयालु था। ये हमें किस बात से पता चलता है? First, he treated his dog like his own child. तो वो अपने डॉग को बिल्कुल कैसे प्यार करते थे, जैसे कि वो उनका अपना ही बच्चा हो। Second, he never hurt the birds who came in his field of for food. तो जब भी उनके फील्ड में कोई भी बर्ड आती थी तो वो उसको हर्ट नहीं करते थे, मारते नहीं थे, उड़ाते नहीं थे। वो क्या देते थे? वो उनको फूड देते थे। तो ये वो दो लाइंस है या ये वो दो पैराग्राफ है जिससे हमें पता चलता है कि जो ओल्ड फार्मर है वो क्या था, बहुत ज़्यादा दयालु था। ठीक है, बढ़ते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन में। ओके, ये एमसीक्यू नहीं है, ये है क्वेश्चन आंसर। तो इसका क्वेश्चन है what did the dog do to lead the farmer to the hidden gold. जब डॉग को खजाना मिल गया तो डॉग ने अपने मालिक को वो दिखाने के लिए क्या किया? भाई डॉग बोल तो सकता नहीं कि मालिक को बोल दे कि अरे मुझे वहाँ खजाना मिला है, चलो मालिक आप वहाँ चलो, ऐसा तो वो कर नहीं सकता। तो उसने कैसे बताया अपने मालिक को, वो हमें बताना है। आंसर है the dog insisted the farmer to come with him. The old man ignored the dog in the beginning, but when it's kept in running and winning, the old man followed it to the place. तो क्या था भाई, पहले तो ना जो डॉग था अपने मालिक को इंसिस्ट कर रहा था कि चलो जहाँ मैं तुम्हें लेके जा रहा हूँ वहाँ चलो, बट जो वो ओल्ड फार्मर था वो कह रहा था नहीं नहीं मुझे नहीं जाना, वो उसको इग्नोर करता जा रहा था। किसको? डॉग को इग्नोर कर रहा था। क्यों? क्यों? उसको लग रहा डॉग तो ऐसे ही करते हैं, आज भी ऐसे ही कर रहा है। बट जब डॉग बार बार अपने मालिक को इंसिस्ट कर रहा था कि नहीं चलो चलो चलो, तब मालिक ने सोचा कि क्यों ना मैं वहाँ जाके देख ही लूँ। तो मालिक उसके साथ चला जाता है। जब वो वहाँ जाता है तो उसको क्या मिलता है? छुपा हुआ खजाना। तो ठीक है, तो इस तरीके से डॉग ने क्या किया, अपने ए ओल्ड फार्मर को क्या बताया, खजाना दिखाया। ओके, बढ़ते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन में। नेक्स्ट क्वेश्चन है How did the spirit of the dog help the farmer first? Spirit मतलब क्या होता है? स्पिरिट मतलब आत्मा। तो क्वेश्चन है, जब डॉग मर जाता है तो डॉग की जो आत्मा होती है वो अपने मालिक की मदद कैसे करती है, आपको ये बताना है। answer है the spirit of the dog came in the farmer's dream and asked to cut down the pine tree over his grave and make a mortar for a rice pastry and a mill for a bean sauce and it turned into a gold. तो क्या था, जो ओल्ड फार्मर था जब वो सो रखा होता है तो वो सोते हुए सपने में आता है। किसके? फार्मर के सपने में आता है। कौन आता है? डॉग आता है। तो जब वो सपने में आता है, क्योंकि वो एक सोल बन चुका होता है, तो डॉग उसे बताता है कि जहाँ पर आपने अपने प्यारे डॉग को दबाया था और वहाँ पर एक पाइन ट्री है, ठीक है, कौन सा ट्री है? पाइन ट्री है। उस पाइन ट्री को आप क्या करो, काट दो। जहाँ पे क्या था, डॉग की जो ग्रेव थी उस ग्रेव में क्या और रखा है, एक पाइन ट्री है, तो आप उस पाइन ट्री को क्या कर दो, काट दो, ठीक है। और उस, और क्या करो, उसे मोटार बना के एक राइस पेस्ट्री बनाओ, और जैसे ही तुम ये सारा प्रोसेस करते हो तो सब चीज़ किसमें कन्वर्ट हो जाएगी, गोल्ड में कन्वर्ट हो जाएगी, ठीक है। तो इस तरीके से स्पिरिट ऑफ द डॉग ने किसकी मदद करी, अपने मालिक यानी फार्मर की मदद की, ठीक है। अब बढ़ते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन में। नेक्स्ट क्वेश्चन है how did it help him next. अब जो डॉग है उसने दोबारा कैसे मदद की, दोबारा कैसे हेल्प की, ये बताना है। answer है the spirit of the dog advise the farmer in his dream to take the ashes of the mill and sprinkle them on the withered tree so they would bloom again. तो जो वो डॉग था उस डॉग ने फिर से वही किया, क्या दोबारा वही किया, उसने फिर से अपने ओल्ड फार्मर जो उसका बूढ़ा जो मालिक था उसके सपने में आया और सपने में आके उसने फिर से बताया कि आप क्या करो, आप क्या करो, राख को यानी एशेस बोलते हैं ना राख को, एशेस को क्या करो, पेड़ पर छिड़क दो, और जब आप पेड़ पर उसको छिड़क दोगे तो दोबारा से वो पेड़ क्या हो जाएँगे, ब्लूम हो जाएँगे, मतलब हरे भरे हो जाएँगे। तो इस तरीके से उसने दोबारा उनकी क्या करी, मदद करी। किसने मदद करी, डॉग ने। ओके, अब है इस चैप्टर का लास्ट क्वेश्चन है ये, चलिए इसको देखते हैं। क्वेश्चन है why did the daimyo reward the farmer but punish his neighbour for the same act. तो डायमियो ने ना ओल्ड फार्मर को तो रिवार्ड दिया यानी इनाम दिया, बट उनके जो लालची पड़ोसी थे उनको सज़ा दी। भाई क्यों दी, आप ये बताइए। तो पहले तो आपको ये पता होगा चैप्टर में कि डायमियो कौन था। डायमियो कौन था, जैसे वहाँ, जैसे यहाँ पे लैंडलॉर्ड होते हैं तो वहाँ का वो, वो क्या था, एक लैंडलॉर्ड था, ठीक है। तो चलिए पहले answer देख लेते हैं कि भाई उसने रिवॉर्ड क्यों दिया और लालची नेबर्स को सजा क्यों दी। तो answer है daimyo rewarded the farmer because the old farmer received the withered tree with ash. तो डायमियो ने उस बूढ़े ओल्ड फार्मर को रिवॉर्ड इसलिए दिया क्योंकि उसने क्या किया, उसने एशेस को एक पेड़ में स्प्रिंकल किया, छिड़क दिया और वो जो ट्री था वो ट्री क्या हो गया, ब्लूम हो गया, हरा भरा हो गया, ठीक है। And punish his neighbour because the ash enter the eyes of the daimyo and his wife. और उसके पड़ोसी को पनिश इसलिए किया क्योंकि वहाँ से क्या हो रहा था, डाइमियो जा रहा था और उस नेबर ने वो स्प्रिंकल किया। क्या स्प्रिंकल किया? ऐश को जैसे ही स्प्रिंकल किया तो वो डाइमियो की आंख पर और उसकी वाइफ की आंख पर चला गया, फेस पे चला गया। और तो जब ये चला गया तो डाइमियो को इतना गुस्सा आया कि उसने क्या किया, उस नेबर को पनिश कर दिया, ठीक है। तो ये थे स्टूडेंट क्वेश्चन answer किस चैप्टर के? द चैप्टर का नाम था the ashes that made tree bloom. तो I hope student आपको समझ में आया होगा। तो प्लीज़ अगर समझ में आया होगा तो इस चैनल को लाइक करिए, शेयर करिए और अगर आप चैनल पे न्यू हो तो चैनल को सब्सक्राइब करिए। साथ में जो बेल आइकन है उस बेल आइकन को प्रेस करिए जिससे मेरी हर आने वाली नोटिफिकेशन आपको मिल सके। तो फिर आज के लिए थैंक यू।